Hello friend, welcome to Gyaan plus. UPSSSC BREAKING NEWS. जी हाँ दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको एक UPSSSC का ब्रेकिंग न्यूज़ बताने जा रहे हैं। UPSSSC में से संबंधित एक बड़ी अपडेट निकल के सामने आ रही है, जिसमें लेखपाल रिजल्ट से संबंधित बड़ी खबर है। जी हाँ दोस्तों, लेखपाल रिजल्ट से संबंधित एक बड़ी अपडेट निकल के अभी अभी सामने आ चुकी है। अगले 24 घंटे के भीतर आपको एक बड़ा धमाका देखने को मिल सकता है। रिजल्ट को लेके एक नई अपडेट, सटीक अपडेट अब अगले 24 घंटे के भीतर आपको पता चल जाएगा। अन्य भर्तियों के अपडेट किस प्रकार से रहने वाली है, इस पर भी चर्चा करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, चीज़ों को डिटेल से देखते हैं। सबसे पहले अगर आपको बताएं तो लेखपाल रिजल्ट से संबंधित एक ब्रेकिंग न्यूज़ आ चुकी है, जिसमें आपको अगले 24 घंटे के भीतर इसका रिजल्ट देखने को मिलेगा। लेखपाल 3.0, जी हाँ दोस्तों, लेखपाल का जो तीसरा रिजल्ट, दो बार रिजल्ट आ चुका है, जो तीसरा रिजल्ट है वो कल जारी कर दिया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, आज नहीं तो अगले 24 घंटों के भीतर अर्थात कल इसका रिजल्ट जारी किया जा सकता है। तो लेखपाल से संबंधित ये बड़ी अपडेट थी जिसे हमने अभी आपको दी कि अगले 24 घंटों के भीतर ऐसे अभ्यर्थी जो लेखपाल का एग्ज़ाम दे चुके हैं, डीवी करा चुके हैं और उसके अलावा जो प्रोग्रेस में है, जो वेटिंग लिस्ट में है, उन सभी से संबंधित एक बड़ी खबर यही है कि रिजल्ट कल आने वाला है। आपको कल एक बड़ा धमाका देखने को मिल सकता है। 24 घंटों के भीतर आज भी रिजल्ट आ सकता है, नहीं तो अगर आज ना आया तो कल ज़रूर इसका रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा अन्य भर्तियों की लेटेस्ट अपडेट्स किस प्रकार से होने वाली है, सबसे पहले आपको बता दें कि एएसओ भर्ती से संबंधित एक बुरी खबर ये आई थी कि इस साल अब इसका रिजल्ट नहीं जारी किया जाएगा। वहीं जेई 2018 वालों और एएसओ वाले अभ्यर्थी लगातार 25 दिनों से धरना प्रदर्शन पे जुटे हुए हैं। वहीं इसके अलावा अगर एजीटीए भर्ती की बात की जाए तो एजीटीए भर्ती भी टलती नज़र आ रही है, इस साल उसकी भी कोई उम्मीद नहीं है। अब खैर इसका अब आयोग ही जान सकता है कि इसकी विज्ञापन तिथि कब जारी होगी। इसके अलावा अगर रिजल्ट की बात किया जाए तो मुख्य सेविका भर्ती का रिजल्ट जल्द से जल्द आपको देखने को मिल सकता है। मुख्य सेविका के बाद आप वीडियो री एग्जाम का रिजल्ट आप देख पाएंगे। इसके अलावा वीडियो री एग्जाम 2018 के रिजल्ट के बाद आपका रिजल्ट जो है अलग-अलग भर्तियों के लिए जारी किया जाएगा, जिससे कि आप एएसओ और जेई 2018 पे काम चल सकता है। लेकिन कब चल सकता है इस पर कोई संभावना नहीं, क्योंकि इतने नज़दीक नज़दीक समय आन-, आने के बावजूद पता नहीं किस रीजन की वजह से लगातार उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग इन भर्तियों के रिजल्ट रोक रहा है।
इसके अलावा पेट का रिजल्ट आपको जल्द देखने को मिल सकता है। जी हाँ दोस्तों, यूपी ट्रिपल सी पेट का भी रिजल्ट प्रोग्रेस में चल रहा है, उस पर भी काम चल रहा है। तो लगातार तीन से चार रिजल्ट पे काम चल रहे हैं और हो सकता है इसी महीने में आपको तीन से चार रिजल्ट ये देखने को मिल जाए। उम्मीद करते हैं रिजल्ट जल्द से जल्द मिले और रिजल्ट से जल्द से जल्द ऑफिशियल अपडेट जारी कर दिया जाए कि आपका रिजल्ट कब जारी होने वाला है, आपका नोटिफिकेशन एग्ज़ाम का कब होने वाला है, क्योंकि हर एग्ज़ाम के लिए धरना प्रदर्शन दे दिया जा रहा है, हर रिजल्ट के लिए धरना प्रदर्शन दिया जा रहा है, हर एडमिट कार्ड के लिए धरना प्रदर्शन दिया जा रहा है। तो आयोग सबसे पहले बात तो उसकी ये आदत सी पड़ गई है कि कोई नोटिफिकेशन जल्द जारी नहीं करेगा। अगर नोटिफिकेशन जारी कर दिया तो उसका एग्ज़ाम करवाने में उसको पसीने आ जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, यही सच है कि उस एग्ज़ाम कराने में आयोग पसीना पसीना हो जाता है, क्योंकि पता नहीं किस रीज़न की वजह से वो एग्ज़ाम को टाले जाता है, टाले जाता है और अभ्यर्थियों को धरना प्रदर्शन देना पड़ता है। अगर रिजल्ट सॉरी अगर एग्ज़ाम हो गया किसी तरह तो रिजल्ट के लिए भैया आप चलिए दो साल, तीन साल, चार साल वेट करिए, तभी आपका कोई रिजल्ट गुंजाइश है, वरना आप लगातार धरना प्रदर्शन देते रहिए। ए एस ओ और जे ई वाले सहपाठियों से आप पूछ सकते हैं वो कितने बेचैन हैं, चार से पाँच सालों से लगातार रिजल्ट का वेट कर रहे हैं। तो उम्मीद यही करते हैं जल्द से जल्द आपका रिजल्ट जारी हो जाए और आपका जो सौभाग्य है नौकरी नौकरी प्राप्त करने का वो पूरा हो जाए। तो इससे संबंधित कोई नई अपडेट आती है तो हम आपके सामने अपडेटेड वीडियो लाएंगे। फिलहाल इस वीडियो में अब इतना ही, मिलते हैं किसी नई वीडियो में एक नई अपडेट के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।
भैया एक काम लिखते हैं।
हम्म।